Hello everyone, I am Avinash and you are watching my channel Live for Physical Education. So आज हम जो टॉपिक डिस्कस करेंगे वो है हमारा Joint injuries. तो जैसे कि Sport injuries में हमने सॉफ्ट टिश्यू इंजरीज पढ़ा, Bone injuries पढ़ा हमने। अब नेक्स्ट क्या हमारा Joint injuries. Joint injuries में कौन कौन सी इंजरीज आती है हमारी? Dislocation of lower jaw, dislocation of shoulder joint, dislocation of hip joint and dislocation of wrist joint. तो ये हमारी क्या है, ये Joint injuries. सबसे पहले हम बात करते हैं डिसलोकेशन की। डिसलोकेशन मीन्स क्या होता है, जब जॉइंट से हमारा कोई एक बोन निकल जाती है तो उसको हम डिसलोकेशन बोलते हैं। Dislocation are joint injuries that forces the end, end of your bones out of position. मतलब जॉइंट क्या होता है, जब हमारी दो बोन्स मिलती हैं वहाँ पे, तो एक उस जॉइंट पे एक बोन क्या बाहर निकल जाती है, वो या हट जाएगी वहाँ से, उसको हम डिसलोकेशन होगा। जैसा आपने सुना भी होगा कि खेलते हुए हम शोल्डर के उस पर गिरते हैं तो काफ़ी लोग बोलते हैं कंधा निकल गया है, शोल्डर निकल गया है, तो वो सब क्या है, वो डिसलोकेशन है। तो सबसे पहले डिसलोकेशन अगर हम बात करते हैं तो लोअर जॉ की बात करते हैं हम। Dislocation of, dislocation of lower jaw, it occurs when the chin strikes any other object forcefully. ये कब होता है, जब हमारी चिन डायरेक्ट, अ, फोर्सफुली किसी ऑब्जेक्ट से टकरा जाती है, स्ट्राइक कर जाती है, कोलाइड होके जाती है। जैसे आप अपने चिन के उस पर ग्राउंड पे गिर गए, फ्लोर पे गिर गए, या किसी, आप किसी का हेड आपके चिन में लग गया। जैसे फुटबॉल खेलते हुए जब हेडर लेते हैं तो कभी-कभी अपोजिट प्लेयर का हेड है वो हमारे चिन पे लग जाता है। जब ट-, बॉल को टैकल करते हुए हमारा चिन ग्राउंड पे लग जाता है, तो यहाँ पे चांसेस होते हैं कि डिसलोकेशन ऑफ जॉ इंजरी हमें हो सकती है। तो जो हमारा जॉ है उसका थोड़ा वो अपने, अपने जो पोजीशन से वो थोड़ा हट जाएगा, जिससे यहाँ पे, यहाँ पे देख सकते हैं और इस जगह देख सकते हैं आप यहाँ पे कि कैसे ये डिसलोकेशन इसका हो रहा है। मेरे को और क्लोजली दिखाऊंगा आपको। इस पार्ट में आप देख सकते हैं यहाँ पे, ये इस पार्ट में यहाँ पे देखते हैं, यहाँ से क्या होता है कि हमारा इस जगह से ये हमारा जो जॉ है थोड़ा अलग हो जाता है, थोड़ा सा अलग हो जाता है, जिससे वहाँ क्या हमारा जो जॉ है वो निकल जाएगा, उससे हम डिसलोकेट हो जाता है। तो इसको हम बोलते हैं dislocation of lower jaw. The next हम बात करते हैं डिसलोकेशन ऑफ शोल्डर जॉइंट। ये बहुत, अ, मेन इंजरी है, ये बहुत बार लगती है। इसमें क्या होता है, जो हमारा बॉल एंड सॉकेट जॉइंट होता है वहाँ से जो हमारी ह्यूमरस होती है, जो ह्यूमरस हमारी बोन है, जो हमारी शोल्डर से लेके एल्बो के बीच में बोन है ह्यूमरस, वो वहाँ से क्या आ जाती है, बाहर आ जाती है। So it occur due to the sudden jerk और fall on the hard surface, the end of humerus come out from the socket. ये कब होता है, जब हम शोल्डर के, अ, बैलेंस में हम जब ज़मीन में गिरेंगे या किसी चीज़ पे हमारा बहुत ज़ोर से जर्क लग जाएगा, तो ये क्या होता है, ये जो हमारी ह्यूमरस है वो सॉकेट से बाहर आ जाती है। ये हमारा सॉकेट है और ये हमारी ह्यूमरस बोन है, तो इस सॉकेट से क्या आ गई है, बाहर आ गई है, तो डिसलोकेट हो गया है बेसिकली हम इसको बोलेंगे। फुटबॉल में ये चीज़ बहुत होती है, जब फुटबॉल खेलते हुए आप जब हेडर लेते हो तो डायरेक्ट शोल्डर के बैलेंस में आप जब ज़मीन में गिरते हो या फ-, किसी फ्लोर में गिर जाओगे तो उस समय ये चांसेस है कि आपका शोल्डर जॉइंट जो डिसलोकेशन है उसमें वो हो सकता है।
देन हम बात करते हैं डिसलोकेशन ऑफ हिप जॉइंट की। जो हमारा हिप जॉइंट है वो भी एक Joint injuries में आता है। तो जब ज़्यादा स्ट्रेंथ हम लोग रेगुलरली हमारे हिप जॉइंट पे देंगे तो उससे जो डिसलोकेशन ऑफ हिप जॉइंट है वो हो सकता है। या फिर कभी हम अपने हिप के बैलेंस पे हम डायरेक्ट गिर जाते हैं या फोर्सफुली गिर जाएंगे फ्लोर पे या ग्राउंड पे, तो भी ये चीज़ हो सकती है। इसमें क्या होता है, जो हमारी फीमर बोन है, फीमर हमारी सॉकेट से बाहर आ जाती है। जैसे शोल्डर जॉइंट में ह्यूमरस होती है हमारी बोन बाहर आती है, फीमर हमारी इसमें बाहर आ जाती है। तो फीमर हमारी जो हिप जॉइंट से लेके नी तक होती है उसको हम क्या बोलते हैं, फीमर। ये सबसे बड़ी बोन होती है, बहुत इंपॉर्टेंट बोन है ये। तो इसमें आपको दिख सकता है कि कैसे ये अपने सॉकेट से बाहर आ गई है यहाँ पे। तो ये हमारा क्या है, डिसलोकेशन ऑफ हिप जॉइंट है। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, यहाँ से ये बाहर आ चुकी है पूरी। तो इसको हम बोलेंगे डिसलोकेशन ऑफ हिप जॉइंट। यहाँ पे ये और इजीली क्लियर दिख रहा है, यहाँ पे देखो यहाँ से ये बाहर आ गई है। तो इसको हम लोग बोलते हैं dislocation of hip joint. Then जो लास्ट हम लोग बात करते हैं डिसलोकेशन ऑफ रिस्ट। जो रिस्ट है हमारा उसका भी डिसलोकेशन हो जाता है। It occurs when a person uses his hand while falling on the ground. कभी क्या होता है, सडन हम खेलते खेलते हम गिर रहे होते हैं तो हमारा सडन रिस्ट पहले आ जाता है। तो जब रिस्ट पहले आएगा, फ्लोर पे टच करेगा, ग्राउंड पे टच करेगा, तो हमारा रिस्ट थोड़ा बैंड हो जाता है, जिससे क्या होता है, डिसलोकेशन हो जाता है। तो यहाँ पे आप इजीली देख सकते हैं, देखो यहाँ पे ये यहाँ से अलग हो गया है रिस्ट हमारा, ये यहाँ से आप देख सकते हैं यहाँ पे अलग हो गया है, ये इस जगह भी आप लोग देख सकते हो। तो इसको हम क्या बोलेंगे, डिसलोकेशन ऑफ रिस्ट जॉइंट। जो हमारा रिस्ट है उससे क्या है, वो डिसलोकेट हो गया है। तो यहाँ पे ये हमारी जो डिसलोकेशन है, different types of lower jaw की डिसलोकेशन, शोल्डर जॉइंट की डिसलोकेशन और हिप जॉइंट की डिसलोकेशन और रिस्ट जॉइंट की डिसलोकेशन। रिस्ट, रिस्ट जॉइंट में डिसलोकेट तब भी हो सकता है जिन गेम्स में हम लोग थोड़ा हाई लेवल से या हाई हाइट से जब हम नीचे गिरते हैं, जब लैंडिंग करते हैं प्रॉपर तरीके से। वही हुआ सेम कि जब आप गिरोगे आपका सडन आपका रिस्ट आ गया बीच में तो रिस्ट मुड़ जाता है, डिसलोकेट हो जाता है। तो ये हमारी होती है सारी Joint injuries.